नमस्कार, मैं रवीना MNS NEWS LIVE में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं आज की सबसे बड़ी खबर। विधानसभा के सर्वे के दौरान आमगांव क्षेत्र के विधायक यह भी भारतीय जनता पार्टी के लुटैया डुबाने वाले विधायक ही है, ऐसा देखने को आया है।
हम लोग इस वक्त मौजूद है सुपली पार करके यह गांव है और यह लगभग आमगांव तालुका का ही गांव है और इसके जो विधायक है वो संजय पुराम करके हैं। अब संजय पुराम अ, जो विधायक है इनका यह काफ़ी बड़ा क्षेत्र आता है आमगांव विधानसभा क्षेत्र। लगभग इस क्षेत्र में क्या-क्या विकास हुआ है यह जानने का हमारी टीम प्रयास कर रही है। इसी के तहत हम आज सुपलीपार गांव में पहुंचे हैं। लगभग अभी मेरे साथ कुछ आप जैसे मेरे पीछे देख रहे हैं कि कुछ गांव वाले मेरे साथ मौजूद है। मैं इनसे भी जानने का प्रयास करूंगा कि इस गांव में क्या-क्या विकासात्मक काम हुए हैं। क्या नाम है आपका?
संतोष भंडार।
भांडारकर जी, बताइए आपके गांव में विकासात्मक काम क्या किए हुए? सड़कें बनी है, नालियां बनी है, पीने की पानी की व्यवस्था वगैरह कुछ है आपके गांव में?
सड़क सड़क तो अभी भी बनी है।
ये सड़क कब बनी आपके गांव की? लगभग एक महीना पहले।
अभी एक महीना पहले।
लगभग पाँच साल पहले जब अ, चुनाव जीते थे ये पुराम जी, तब नहीं बनाई गई?
नहीं नहीं नहीं।
यानी लगभग अभी जो विकास हुआ है ये एक महीने पहले हुआ है।
हाँ।
अच्छा, अब आपके गांव की नालियों की क्या हालत है?
देखो।
तो नालियां तो यानी काफी टूटी फूटी खस्ता हालत में ही है। आ, जैसा कि मुझे एक बात बताइए, आपके गांव में रोजगार हमी जो थी उसके कितने दिन काम चल पाए?
हम्म। इस साल नहीं चले।
इस साल आपके गांव में नहीं चले, क्योंकि इसके पहले की जो सरकार थी, भारतीय जनता पार्टी की सरकार के पहले जब केंद्र में भी जब सरकार थी तो वो सौ दिन का वादा की थी उसने, तब वो सौ दिन दे पाती थी।
हम्म। हम्म।
तो ये सरकार तो आपको इस बार तो एक भी महीना काम नहीं दे सकी है। आ, लगभग आप मुझे एक बात बताइए कि आपके गांव में रोजगार के और क्या साधन है, यानी किसानी या और कोई ऐसा कोई साधन है?
किसानी।
तो किसानी का अ, कितने हो, यानी लगभग आमदनी कितनी हो जाती है?
नहीं के बराबर।
नहीं के बराबर। यानी लगभग आपको लगता है कि अ, क्षेत्र के विकास में आमदनी के रोजगार के साधन नहीं है और अ, बाकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो ही है।
हम्म।
अच्छा, आपके यहाँ स्वास्थ्य सेवा के लिए क्या व्यवस्था है, अस्पताल वगैरह के लिए?
यहाँ से तीन किलोमीटर दूर पे काली माटी।
तो वहाँ कैसे जाना पड़ता है फिर आपको? एम्बुलेंस वगैरह है?
है।
तो वो आती है एम्बुलेंस ले जाने के लिए?
आती है।
अच्छा, डॉक्टर वगैरह यानी इमरजेंसी में?
हाँ। इमरजेंसी।
इमरजेंसी, बाकी तो आपको अपनी इससे जाना है।
हम्म।
अच्छा, लगभग आपके गांव में शिक्षा वगैरह के कोई साधन?
हाँ, जिला परिषद की स्कूल है।
स्कूल है, अ, टीचर वगैरह रहते बराबर वहाँ?
टीचर कभी आते कभी नहीं आते।
अच्छा अच्छा, मुझे एक बात बताइए, जो संजय पुराम विधायक है वो आपको क्या लगता है कि पिछले पाँच वर्षों से वो जब यानी उनको चुनाव में आप ही की जनता ने उन्हें जिता के लाया हुआ है क्षेत्र के विकास के लिए, तो आपको लगता है कि वो सक्रिय विधायक है कि निष्क्रिय विधायक है?
नहीं नहीं।
निष्क्रिय है कि सक्रिय है?
निष्क्रिय।
निष्क्रिय विधायक लगता है आपको। क्या नाम है आपका?
गजानन पुंडकर।
आ, पुलकर जी, मुझे बताइए, क्षेत्र के विकास में जो विधायक है उन्होंने सकारात्मक काम किए है कि नकारात्मक लगते हैं आपको?
नकारात्मक।
नकारात्मक काम है। अच्छा, क्या लगता है कि आपके यहाँ का जो रोजगार है वो उन्होंने विकास किया कि नहीं किया, यानी डेवलप कर पाए कि नहीं कर पाए?
नहीं कर पाए ना अभी तक तो।
अच्छा, तो लगभग आपके क्षेत्र यानी जो ये पिछड़ा वर्ग में ही आ रहा है अभी, तो आप अभी जैसे सड़कें कब बनी थी आपकी?
हो। ये तो बहुत पहले बनी थी, ये दस बीस साल के पहले। ये तो अभी अभी ये हाँ, बीस एक साल हो गए।
बीस साल पहले एक सड़क बनी थी, उसके बाद ये अभी एक महीने पहले,
हो हो। ये बस अभी एक महीना पहले बनी है।
यानी अभी जो पिछले चार पांच साल पहले कोई काम नहीं हुआ यहाँ विधायक बनने के बाद।
नहीं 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 नहीं।
अच्छा, पुराम जी आपके गांव में कितनी दफा आए?
हमारे बार एक भी बार तो नहीं आए।
इस गांव में कभी नहीं आए?
वो पहले आए थे, कब आए थे रे भाई? उम, चुनाव के समय में।
चुनाव के समय आए थे। तो अभी आ, आगामी चुनाव है, अभी आगामी चुनाव में आप क्या जरूर आएंगे वो।
हाँ।
आ, क्या नाम है आपका?
अतुल पातुले।
आ, बताइए, क्या आपके गांव में यानी कौन सी समस्या है, जैसे पीने के पानी की है या क्या क्या समस्या है?
नहीं, रोड की समस्या है ज़्यादा।
सबसे ज्यादा रोड की समस्या है, क्योंकि गाड़ियां खराब हो रही होगी आपकी, है ना, आने जाने के लिए काफी।
हाँ। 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 गाड़ियाँ पास नहीं होती।
अच्छा, गाड़ियां पास नहीं हो रही है, ये एक समस्या है।
हाँ।
सड़क की चौड़ाई कम है बोले तो, ये यानी आपने कॉन्ट्रैक्टर को बोला नहीं क्या कभी?
हाँ।
या
हाँ, उनका एस्टीमेट में इतना ये बोल रहे थे ना।
अच्छा, एस्टिमेट में उतना ही है। अच्छा, मुझे एक बात बताइए, पुराम जी आपके गांव में कितनी दफा आए?
दो बार आए हूँ।
दो बार आए होंगे उन्होंने। आ, मेरे साथ अभी इस गांव के उप सरपंच जी जो जुड़े हैं और मैं उनसे भी जानने का प्रयास करूंगा कि इस क्षेत्र के विकास में विधायक जो संजय पुराम है उनका क्या-क्या योगदान रहा है। आ, क्या नाम है आपका साहब?
दिवाकर चीटे।
आ, दिवाकर चूटे जी, आप उप सरपंच है इस गांव के, तो बताइए कि आपके गांव को विकास की धारा में लाने में पुराम जी का कितना योगदान रहा?
जी जी। मेरे ख्याल से गांव का विकास सबसे महत्वपूर्ण है कि जो लोगों के पास काम होने की ज़रूरत है।
अच्छा, काम होना।
काम होना तो सबसे गांव का गांव ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ जाता है एम आर जी एस से।
अच्छा।
एम आर जी एस के एम आर जी एस के थ्रू ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को काम मिलता है।
हम्म।
तो एम आर जी एस जैसे ज़्यादा विकास करना है, डेवलपमेंट करना है, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को काम मिलना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो एम आर जी एस का जो काम तो हर गांव में देख रहे हैं कि एम आर जी एस का काम ठप है।
हम्म।
तो एम आर जी एस का ज़्यादा से ज़्यादा
अच्छा, आपके गांव में कितने दिन चला एमआरजीएस का काम?
इस साल ये सीजन में नहीं हुआ।
ये सीजन में नहीं रहा आपके, यानी आपके गांव के रोजगार की जो माली हालत है, यानी यहाँ के लोगों की माली हालत जो है वो काफ़ी विकट स्थिति में है।
नहीं हुआ। हाँ।
अभी जो किसानी से आपको पैसा मिल पाएगा जो भी अभी उसी से आप दिवाली वगैरह मना पाएंगे, यानी लगभग आपके गांव में विकास का जो यानी ये रेशो है वो काफ़ी कम है।
उसी से। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ। हाँ।
अच्छा, क्या लगता है आपको कि अ, संजय पुराम जी ने यहाँ यानी अभी जो पिछले अभी आपके एक महीना पहले ही ये सड़क का निर्माण किया है, तो ये क्या अ, चुनावी जुमला है कि क्या है उनका?
ये मुख्यमंत्री सड़क योजना के तहत हो रहा है अभी ये।
अच्छा, ये आपके यहाँ मुख्यमंत्री सड़क योजना के, यानी उनके निधि से कोई काम नहीं हुआ,
मोर मुख्यमंत्री उनके निधि से यहाँ पर फिलहाल तो
नहीं के बराबर।
नहीं के बराबर ही काम है आपके इसमें।
एक एक नाली नाली हुई है।
अच्छा, एक नाली हुई है खाली, इतने नहीं।
हाँ।
अच्छा, पीने के पानी की, अच्छा आपके गांव में कभी उनको आपने कोई कार्यक्रम में नहीं बुलाया क्या?
हम्म, कार्यक्रम में नहीं आए कार्यक्रम पे
कोई कार्यक्रम में नहीं आए, यानी आपके गांव में कोई विकासात्मक कार्य नहीं हो पाए हैं।
नहीं। तो मेरा मतलब है जैसे सबसे मेन मुद्दा है कि जो सरकार है युवकों के प्रति निराशा दिख रही है सबसे ज़्यादा, क्योंकि युवक हाँ यहाँ गांव में नहीं मेरे क्षेत्र में भी देख रहा हूँ, जैसे युवकों में बहुत दिनों से उत्साह था कि बारह हज़ार पुलिस भर्ती निकलने वाली थी, तो बारह हज़ार के जगह पर सिर्फ तीन हज़ार जो पुलिस भर्ती निकाली और जो छः जिले में ओबीसी के कैंडिडेट को न निकालना एक हमारे ओबीसी के प्रति एक निराशा वाली बात है कि हमारे जो युवक वर्ग है और जो सामान्य वर्गों को यहाँ से यु जो आरक्षण खत्म करके जो युवकों में निराशा प्रकट कर
हाँ। हाँ। अच्छा, युवक युवकों के प्रति वो निराशावादी है सरकार। अच्छा। हाँ। हम्म। यानी आप मानते हैं कि ओबीसी समाज के जितने भी वर्ग के युवा ब-, ब-, बच्चे हैं उनको इस सरकार ने अ, अनदेखा कर दिया है, यानी उन पे अन्याय कर रही है।
हाँ। अं, अं, अंधे का अंधे का के लिए ये ये बहुत बड़ा अन्याय है कि हमारे ओबीसी के खिलाफ बहुत बड़ा अन्याय है, क्योंकि छः सात जिले हमने देख रहे, छः सात जिलों में बिल्कुल ओबीसी को निकाल करके वगड़ उनको निकाल करके दूसरे लोगों को आरक्षण दिया और वो भी बारह हज़ार के जगह तीन हज़ार सिर्फ पुलिस भर्ती निकालना एक निराशा वाली बात है।
अच्छा। हम्म। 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 निराशा वाली। अच्छा, क्या लगता है संजय पुराम जी आपके विधानसभा क्षेत्र के सक्रिय विधायक है कि निष्क्रिय विधायक है?
अभी तो नहीं लग रहा है इतना सक्रिय है करके।
अच्छा, निष्क्रिय लग रहे हैं।
बिल्कुल।
तो अभी हमारे साथ और जुड़ रहे हैं, आ, क्या नाम है आपका?
मैडम है ना इनके यहाँ की सरपंच,
क्या नाम है आपका? क्या नाम है?
मेरा मेरा पूरा नाम है मनोज ब्राह्मणकर
परिचय पूरा।
अच्छा,
और मैं सुपलीपार ग्राम से मैं माजी सरपंच हूँ।
माजी सरपंच हैं आप। अच्छा।
और अभी अ, इनके यहाँ की जो मैडम है वो सरपंच है।
अच्छा, और आपकी मिसेस अभी सरपंच हैं।
जी हाँ।
अच्छा, तो हमारे साथ इस अ, सुपलीपार गांव के अ, माजी सरपंच अ, जुड़े हुए हैं। अ, माजी सरपंच साहब, आप बताइए हमें कि आपके गांव में अ, संजय पुराम जो विधायक है, इनके माध्यम से कोई विकासात्मक कार्य हुए हैं क्या अभी पिछले पाँच वर्षों में?
पिछली पाँच वर्ष में विकास के बहुत सारे अभी ये मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना उन्हीं के प्रयासों से हमारे को मिली हुई है।
अच्छा, ये मुख्यमंत्री ग्राम सड़क। अच्छा, ये जो आपके गांव की जो रोड है बोलते हैं, इसका साइज छोटा है, यानी दो गाड़ियां एक साथ जा नहीं सकती, ये एक बड़ी दिक्कत हो रही है गांव वालों को।
आज ये इसके लिए भी हमारा वो ग्राम पंचायत का नियोजन है। जो पहले जो रो, रोड थी आज हमारे को सीमेंट कंक्रीट का रास्ता मिला है।
हम्म। हम्म।
और ये क्या है पहले से चीज़ जो रास्ता है हमारा यहाँ।
नहीं, लेकिन ये जो रास्ता है 20 साल पुराना रास्ता है बोलते हैं, और ये अभी पिछले एक महीने पहले बना हुआ है, यानी पिछले 5 सालों का उनका कोई योगदान नहीं है।
हम्म, हम्म।
यानी ये मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना में ये जो सड़क का निर्माण हुआ है अभी, ये हाल ही में पिछले महीने ही कंप्लीट किया गया है, ऐसा हमें ही लोगों ने बताया है।
नहीं इस, इसके पहले हनुमान मंदिर के लिए एक कंपाउंड वॉल का निर्माण हुआ है।
अच्छा,
अ, नाली बनी हुई है।
एक नाली बनी है, एक कंपाउंड वॉल बनी है, और ये
एक एक दो दो सभा मंडप का काम चालू है।
अच्छा, शुरू है अभी सभा मंडपों का काम।
हाँ इसके पहले एक सभा मंडप पा, ये पहाड़ी टोला पे हो चुका है।
अच्छा, इन ये सभा मंडप हो गए हैं या मंदिरों की दीवारें हो गई है, क्या लगता है कि ये आपको विकास के रास्ते से जोड़ता है क्या ये सारी चीजें, जैसा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना, यानी स्थानीय विकास निधि से देखिए विधायकों को लगभग 10% अपना स्थानीय विकास जो रहता है क्षेत्र के शिक्षा पर खर्च करना होता है और कुछ उसमें से स्वास्थ्य सेवा पर करना होता है, तो इन पर क्या-क्या उन्होंने काम किया है?
शिक्षा क्षेत्र में तो कैसी होता है कि ग्राम पंचायत जैसी है।
हम्म।
हम लोग विधायक को हम हमारी जो समस्या है आज हमारी समस्या शिक्षण के प्रति आप शिक्षा के प्रति सही देखा जाए मेरे इसमें कि आज जिला परिषद की हमारे ग्रामीण क्षेत्रों में जो स्कूल है आज ये प्राइवेट जो स्कूलें चल रही कन्वेंट इंग्लिश मीडियम की इससे
हम्म। हम्म। नहीं तो आपके गांव में, आपके गांव में जो जिला परिषद की स्कूल है उसमें टीचर्स नहीं रहते करके ऐसा कहा गया है।
नहीं टीचर्स रहते हैं किंतु नहीं आज लेट नहीं है वो अभी के क्या हो गया है ग्रामपंचायत को याच्या अगोदर असं होत होतं की ग्राम हां ग्रामपंचायतचे जे सरपंच असे सरपंचांच्या याच्यात आता काय पालकांना त्याच्या जबाबदाऱ्या दिलेल्या आहेत शासनाने.
लेट गिट आते हैं वो लोग। हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा, यानी पालकों की ये बनी हुई है समिति अभी।
हां हा हा अभी हां तर त्या समस्या आता त्या पालकांनी जाणून घ्यायला पाहिजे.
हाँ।
तसं आम्ही सरपंच या नात्यानं आम्ही आपले जे कर्तव्य आहेत ज्या शाळेच्या समस्या आहेत किंवा जो निधी शाळेला देय आहे.
हम्म। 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 तो नहीं नहीं, अब मेरा सवाल आपसे ये है कि जो आपके विधायक हैं उन्होंने आपके गांव में 10% शिक्षा पर खर्च किया क्या?
हां.
क्योंकि देखिए आपके गांव में भी आपने हमें बताया कि यहाँ दो सभा मंडप बने हैं। अब सभा मंडप जो बने हैं वो आपको भी पता होगा कि यहाँ के जो स्थानीय कॉन्ट्रैक्टर रहने हैं वो किस दर्जे के बनाए होंगे। अच्छा, अब जो आपके यहाँ प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के माध्यम से जो सड़क बनी है, मुख्यमंत्री जो सड़क योजना से बनी है, हालांकि ये जो सड़क योजना है वो प्रधानमंत्री है, उसको अभी नया नाम दिया गया है, ये सरकार ने मुख्यमंत्री किया है।
मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना.
अब ये जो सड़क होती है, ये सड़क के जो निर्माण कार्य होते हैं आपके एरिया में, एक अभी यहाँ से एक लगभग 10 से 15 किलोमीटर दूर एक गांव है जहाँ सड़क के बीचों बीच गड्ढा होने से एक युवक जो है जिसके घर में जवाबदारी थी, यानी वो वही एक अकेला ल-, लड़का था जो कमाता था, वो गड्ढे में गिरने से रात के समय उसका एक्सीडेंट हुआ और उसके सिर में गंभीर चोट आई, उससे वो उसकी डेथ हो गई, यानी वो मर गया। ऐसी सिचुएशन में ये जो सड़कों के जो म-, मुख्यमंत्री सड़क योजना के जो काम है, हमने उनके कार्यकारी अभियंता और वो जो स्थानीय विभागीय अभियंता है कापगते, उनसे भी हमने इस संदर्भ में चर्चा की, उनको भी हमने ये पूरे मामले से अवगत कराया। तो क्या लगता है आपको कि ये जो सड़कें बनती हैं, ये सड़कें कितपत आपके जान को, यानी क्या आपके डेवलपमेंट के लिए होती है कि केवल कॉन्ट्रैक्टर के पैसों के लिए होती है या विधायकों के लिए ही ये सारी योजनाएं होती है?
इसमें मेरे ख्याल से जागरूकता आने की, लोगों में जागरूकता की एक समस्या है। क्या हो, हो रहा है आज, आज की परिस्थिति में भ्रष्टाचार जो मेरे मायने में, मैं सरपंच इस, अ, माजी सरपंच या मेरी मिसेस अभी सरपंच इस वास्ते भ्रष्टाचार की जो नींव रखी है वो सही देखा जाए इसके तरफ हम भी उतने ही इन्वॉल्व है।
हम्म, हम्म,
क्योंकि मालूम है इ-, इसमें होता क्या है, आज हमारे यहाँ जो रोड बनते हो उसमें हमारी देख रेख होनी चाहिए, नहीं ये, ये देख रेख और ज-, ये जागरूकता हमारे जो है, हम प्रतिनिधि है, पर जनता भी उतनी ही जागरूक होना चाहिए कि आज हर जगह प्रतिनिधि ध्यान नहीं देता, जनता ने भी ये आवाज़, क्यों-, क्योंकि जो पैसा आता है, निधि आता है, हमारे डेवलपमेंट के लिए आता है, ज-, जनता ने उतने जागरूकता से भी कार्य करने की जरूरत है।
तो हाँ, हम्म, हम्म, नहीं होती ना अपनी, हाँ, ये जागरूकता नहीं है। हम्म, जनता भी जागरूक रहनी चाहिए। हम्म, हम्म, बस इसी बात पर, यही बात मैं आपसे सुनना चाहता था।
हाँ,
एक्चुअली क्या है कि जो स्थानीय विकास निधि आता है, महाराष्ट्र गवर्नमेंट अपने विधायकों को देती है, वो जनता के ड-, डेवलपमेंट के लिए देती है। तो आपके विधायक ये डेवलपमेंट करने में कितपत, अ, सक्रिय साबित हुए?
मेरे इसमें सक्रियता है उनमें, वो कार्य करने की उनकी शक्ति है।
नहीं तो कितने लगे आपको? क्योंकि कैसा है क्योंकि 5 साल हो गए हैं, आपके गांव में कितने बार आए हैं वो, आपके गांव में कितने दफा आए?
मेरे इससे तो हंड्रेड परसेंट हंड्रेड हमने जिस जिस बार भी हमारी समस्या रखी है उन्होंने हमारी समस्याओं के तरफ समाधान किया, काम भी, भी किए अभी, और कुछ काम अभी पच्चीस पंद्रह में से भी आए हुए हैं, सीमेंट के रास्ते और दो रास्तों का काम अभी
नहीं, आपकी समस्या उन्होंने समाधान किया होगा। अच्छा, अच्छा, यानी आपके गांव की इस बार सड़क की हालत सुधर जाएगी।
सा-,
लगभग मुझे एक बात बताइए कि जैसे आपके जो विधायक हैं, ये आपको क्या लगता है कि सक्रिय तौर पर है ये? क्योंकि क्यों पिछले 5 सालों में उन्होंने कोई काम जो है वो कंटिन्यूशन नहीं किया, ये अभी हाल में 1 महीना पहले किया, तो सक्रिय लगे आपको कि निष्क्रिय लगे?
ये, ये एक महीना यानी अभी ये पिछली साल ही हमने ये हमारा जो गांव है हमारा गांव, हमारा सौभाग्य इतना अच्छा है कि हमारा गांव दोनों तरफ से मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना में जुड़ने वाला दोनों साइड से, अभी ये पाटिल टोला से सित्ते पार ये भी इधर से भी जुड़ा हुआ है और इसके पहले भी मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना आने पाँच साल पहले ही, ये चार साल पहले ही जुड़ चुका है।
हम्म। सड़क योजना से आपका गांव जुड़ा हुआ है। अच्छा।
भारतीय जनता पार्टी अगर यह उम्मीदवार अपने बदलती तो शायद आमगांव विधानसभा क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी का परचम लहराता। फिलहाल वक्त हो चुका है ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखते रहिए देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। आप हमारे channel को ऐप पर भी देख सकते हैं। प्ले स्टोर में जाकर MNS हिंदी लिखिए और ऐप download करें। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और उस पर भी खबरें देख सकते हैं। Link Twitter, Hike and Instagram पर भी आप हमारे खबरें को देख सकते हैं। आप हमारे channel को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और उसे यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए देखते रहिए MNS NEWS LIVE। धन्यवाद।
अरे यूं परेशान होने से अच्छा है बर्जर एक्सप्रेस पेंटिंग को बुलाइए। Dust free, faster painting, automatic machines के साथ बर्जर एक्सप्रेस पेंटिंग।